हेलो स्टूडेंट्स, हमने अपने पिछले वीडियो के अंदर सामाजिक संरचना के बारे में अध्ययन किया था, उसकी अर्थ और मीनिंग के बारे में बात करी थी और मैंने आपको बताया था कि जो सामाजिक संरचना होती है वो समाज के संरचना होती है, मतलब समाज को बनाने के लिए किस किस चीज़ की आवश्यकता होती है, उसमें हमें क्या-क्या करना चाहिए, उसके बारे में बात करी थी। मैंने आपको ये भी बताया था कि प्रिंसिपल ऑफ सोशोलॉजी जो है सामाजिक संरचना के बारे में हर्बर्ट स्पेंसर ने सबसे पहले अपने विचार जो थे वो प्रिंसिपल ऑफ सोशोलॉजी में किया था और बाद में दुर्खीम ने the rules of sociological method में इसके बारे में बताया था। तो इतनी बातें हमने अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर करी थी। आज हम बात करेंगे सामाजिक संरचना के प्रमुख रूप, या जिसको हम बात कह दें कि principal types of social structure. देखिए, सामाजिक संरचना के विभिन्न रूप भी होते हैं, जिसके अंदर सबसे पहला यदि हम बात करें तो वो हो जाता है सार्वभौमिक प्रदत्त प्रतिमान। ये कौन से प्रतिमान होते हैं? सार्वभौमिक से मतलब क्या होता है? जो सब जगह हो, और प्रदत्त मतलब जो दिए गए हों, ठीक है, जो हमें जन्म से मिल जाते हैं। जैसे हमारी जाति व्यवस्था है वो हमें जन्म से मिल गई है, ठीक है, हमारा रंग है, हमारा रूप है, हमारी हाइट है, ये हमें जन्म से मिले हुए हैं, इसके लिए हमने कोई एफर्ट्स नहीं करे हैं। तो ये क्या होते हैं? प्रदत्त। और ये जब सभी जगह होते हैं तो वो सार्वभौमिक या जिसको यूनिवर्सल कहते हैं वो होते हैं। तो अब ये कौन से प्रतिमान होते हैं? तो इस प्रकार के जो प्रतिमान होते हैं वो ऐसे समाज ऐस, कुछ ऐसे भी होते हैं जिनमें प्रदत्त प्रतिमानों को सार्वजनिक रूप से स्वीकार किया जाता है। ऐसे प्रति समाजों में परंपरागत आदर्शों और कर्तव्यों की ओर अधिक झुकाव पाया जाता है। तो ये सार्वभौमिक प्रदत्त प्रतिमान हो जाते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे सेकंड की, सार्वभौमिक अर्जित प्रतिमान। अब सार्वभौमिक अर्जित प्रतिमान कौन से होते हैं? ये वो प्रतिमान होते हैं जिनके अंदर आ, हम खुद आ, जो है उनको अचीव करते हैं, ठीक है। मतलब इस प्रकार के जो प्रतिमान होते हैं उसमें सार्वभौमिक और अर्जित दोनों तरह के प्रतिमानों का समावेश होता है। इस प्रकार के जो प्रतिमान हैं वो व्यक्ति अपने प्रयत्नों और अपने गुणों के द्वारा स्वयं अर्जित करता है। जैसे मान लीजिए आप पढ़ रही हैं और आप पढ़ लिख कर कोई बड़ा आदमी बन जाती हैं, एक अच्छी जॉब ले लेती हैं, तो वो आपका अर्जित प्रतिमान है। और प्रदत्त प्रतिमान फर्स्ट वाला जो आपको पेरेंट्स से मिला हुआ है, जैसे मैंने आपको बताया है कि आपकी जाति, आपका रंग, आपकी हाइट, आपकी हेल्थ, ये सब जो चीज़ें हैं आपको पेरेंट्स से मिली है। ठीक है, नेक्स्ट अब हम तीसरा बात करते हैं विशिष्ट प्रदत्त प्रतिमान। या तीसरे नंबर पे हमने हमारे यहाँ है विशिष्ट अर्जित प्रतिमान। मतलब इस प्रकार के जो मूल्य होते हैं वो सार्वजनिक के स्थान पर विशिष्ट मूल्यों पर अधिक जोर देते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम एग्जाम्पल देखें तो जैसे मान लो परिवार है, गोत्र है, वंश का महत्व जो है हमारे भारतीय समाजों में विशेष रूप से पाया जाता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, विशिष्ट अर्जित प्रतिमान। अब हम बात करते हैं विशिष्ट प्रदत्त प्रतिमान। अब ये कौन से होते हैं? तो विशिष्ट प्रदत्त प्रतिमान वो होते हैं जिसमें रक्त संबंध और स्थानीय समुदायों पर ये आधारित होते हैं और इस प्रकार की सामाजिक संरचना में व्यक्ति के गुण, जो आपके अंदर गुण है, उनको अधिक महत्व दिया जाता है और समाज को बनाए रखने के लिए नैतिकता पर ज़्यादा, मतलब हमें ये करना चाहिए, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, मतलब ये नैतिक मूल्यों का इसमें विशेष महत्व होता है। और ऐसी संरचना वाले जो आ, समाज होते हैं वो विशेष रूप से स्पेन में पाए जाते हैं। और ये विशिष्ट प्रदत्त प्रतिमान जो हैं ये विशेष रूप से जो है वो इंडिया में पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि सामाजिक संरचना के स्तर कौन-कौन से हैं। देखिए, सामाजिक संरचना के, या यूँ कह दीजिए कि लेवल ऑफ सोशल स्ट्रक्चर। अब जॉनसन हुए हैं, उन्होंने ये बताया है, एक समाजशास्त्री हुए हैं जॉनसन, और इनकी पुस्तक है सोशोलॉजी। इसमें उन्होंने दो तरह के जो है लेवल बताए हैं सामाजिक संरचना के। पहला जो लेवल बताया है उन्होंने, वो बताया है प्रकार्यात्मक उपप्रणालियाँ, और दूसरा उन्होंने बताया है संरचनात्मक उपप्रणालियाँ। मतलब अब हम बात करते हैं कि प्रकार्यात्मक उपप्रणालियाँ कौन सी होती हैं। ठीक है, अब प्रकार्यात्मक उपप्रणालियाँ वो ऐसे जो है ये प्रतिमान होते हैं जो कि अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए और प्रॉब्लम सॉल्विंग या समस्याओं का निर्माण और आवश्यकताओं की पूर्ति करनी होती है इनमें। और इनमें ये वे होते हैं जैसे प्रतिमानों को बनाए रखना, तनाव को दूर करना, ये सब इसके अंदर आते हैं। इनमें से प्रत्येक समस्या के लिए एक प्रकार्यात्मक उपप्रणाली जो है वो होती है। ठीक है, जैसे मान लीजिए हम एग्जाम्पल लें कि परिवार रूपी प्रकार्यात्मक उपप्रणाली समाज में समाजीकरण के द्वारा दिन प्रतिदिन के तनावों को दूर करने के लिए सामाजिक प्रतिमानों को बनाए रखने का कार्य करती है।
इसी तरह शिक्षण संस्थाएँ हो गई, धार्मिक समूह हो गए, मनोरंजन के समूह हो गए, अस्पताल, अन्य स्वास्थ्य संगठन जो है वो भी समाज में तनाव को दूर करने के और प्रतिमानों को बनाए रखने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। यदि हम इनको कहें कि सैद्धांतिक दृष्टि से समाज की प्रत्येक उप प्रणाली को एक स्वतंत्र सामाजिक प्रणाली के रूप में देखा जा सकता है। इनमें से प्रत्येक उप प्रणाली के लिए अन्य उप प्रणालियों को पर्यावरण के रूप में देखा जा सकता है। साथ ही साथ अब हम दूसरी के बारे में बात करेंगे और ये इसके अंदर क्या है, संरचनात्मक उप प्रणालियाँ या स्ट्रक्चरल सब सिस्टम्स। ये क्या होते हैं? ये वो होते हैं जिसमें ये एक तो अमूर्त होते हैं, इनको आप जैसे देख नहीं सकते हैं, इनको आप छू नहीं सकते हैं, ये अमूर्त होती है। जबकि संरचनात्मक उप प्रणालियाँ जो हैं वो मूर्त समूहों से बनी होती है, जैसे नातेदारी तंत्र, गोत्र, वंश समूहों से बना होता है। जैसे नातेदारी किससे बनी होती है? गोत्रों से और वंश समूहों से। इसके अतिरिक्त चर्च, शिक्षा प्रणाली आदि भी जो है वो संरचनात्मक उप प्रणालियाँ होती हैं। संरचनात्मक उप प्रणालियाँ जो हैं वो मूर्त और वास्तविक होती है और प्रकार्यात्मक उप प्रणालियाँ जो होती हैं वो अमूर्त होती हैं। ठीक है, इसी के साथ साथ ही हम संरचना के साथ साथ प्रकार्यों की भी बात करते हैं। जैसे मान लीजिए किसी भी सोशल स्ट्रक्चर है उसके फंक्शन भी होते हैं। ठीक है, प्रकार्य मतलब फंक्शन, सोशल स्ट्रक्चर मतलब सामाजिक संरचना। तो अब इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमारा शरीर जो है वो एक संरचना है। ठीक है, हाँ, इसके अंदर जो है हर बॉडी पार्ट का एक अलग काम है, ये एक संरचना है। अब इसका प्रकार्य क्या है, जैसे आंखों का का, कार्य क्या है, देखना, मुंह का कार्य क्या है, बात करना, जीभ का कार्य क्या है, स्वाद लेना। तो इस तरीके से क्या है, हर संरचना के प्रकार्य होते हैं। तो हम मोस्टली प्रकार्य का अर्थ जो है समाज या समूह द्वारा किए जाने वाले कार्य और उसके योगदान से लगाते हैं। किंतु समाजशास्त्र में यदि हम प्रकार्य का अर्थ करेंगे तो समाजशास्त्र में प्रकार्य का अर्थ संपूर्ण सामाजिक संरचना को व्यवस्थित बनाए रखने के लिए जो योगदान दिया जाता है। ठीक है, जैसे बॉडी को अच्छा बनाए रखने के लिए आँख क्या योगदान दे रही है, नाक क्या योगदान दे रहे हैं, हाथ क्या योगदान दे रहे हैं, ये आपको पता है। ऐसे ही समाज रूपी संरचना को बनाए रखने के लिए, सामाजिक संरचना को बनाए रखने के लिए परिवार क्या योगदान दे रहे हैं, शिक्षण संस्थाएँ क्या योगदान दे रही हैं, राजनीतिक संस्थाएँ, धर्म, ये सब क्या योगदान दे रहे हैं, ये उसके प्रकार्य हैं। ठीक है, तो प्रकार्य वो कार्य होते हैं जो कि सामाजिक व्यवस्था के अंदर अनुकूलन बनाते हैं और सामंजस्य बनाए रखते हैं। और यदि सरल भाषा में यदि हम इसको कहें तो प्रकार्य समाज और संस्कृति की इकाई में वह योगदान देती है जो कि सामाजिक संरचना को सुचारू रूप से चलाए रखने के अंदर अपना योगदान देते हैं। तो ये सामाजिक संरचना का टॉपिक था। इसी के साथ।